सब्सक्राइब करिए HiFi Study चैनल को, बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो अपडेट सबसे पहले पाने के लिए।
Hello friends, welcome back HiFi Study, changing the way of education. दोस्तों, हमारी जो आज की मैथ की वीडियो होने वाली है, इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे अपने सर्किल यानी वृत्त के पार्ट टू को। इससे पहले कल एक पार्ट आ गया था जिसमें हमारा कुछ लास्ट का कंसेप्ट रह गया था, तो हम लोग पहले उसको सीखेंगे। लेकिन उससे पहले जितने भी साथी हैं भाई, वीडियो को एक बार जल्दी से शेयर कर देंगे। जितने भी आपके ग्रुप हैं जहां लगता है कि हाँ यहां से कुछ लोगों का प्रॉफिट हो सकता है अगर मैं उनके पास इस लिंक को शेयर करूंगा, ठीक है ना भाई। तो हमने कल क्या क्या सीखा हो थोड़ा सा बस दो मिनट में रिवीजन कर लेंगे, ताकि जो काल की कल की जितनी भी एक्टिविटी हैं, कल हमने जो जो चीज़ें की थी वो सभी चीज़ें हमारे प्रेजेंट टाइम में वो उपलब्ध रहें और हम चीज़ों को अच्छे से गेन कर सकें, ठीक है ना भाई। तो देखो <clears throat> कल मैंने आपको बताया था क्या कि सर ये सर्किल क्या होता है। सर्किल होता है किसी निश्चित बिंदु से उसके चारों तरफ की दूरी को, समान दूरी को जो आकृति बनती है उसे हम लोग सर्किल कहते हैं। सर्किल में बीचों बीच में जो पॉइंट होता है जहाँ पर परकाल की हम लोग नुकीली नोक रख के सर्किल बनाते हैं उसे सेंटर बोलते हैं। सेंटर से परिधि तक की दूरी को हम लोग त्रिज्या यानी कि रेडियस बोलते हैं। और जब दो त्रिज्याएं मिला देते हैं जो हमारे कहाँ से होकर जाता है, जो हमारे यहाँ से होकर जाएगा केंद्र से, उसे हम लोग डायगोनल बोलते हैं, यानी उसे क्या बोलते हैं हम लोग, व्यास। तो हमने कल ये भी आपको बताया था, क्या बताया था सर, कि जब हमारा, जैसे मैंने कह दिया कि ये रेडियस है, ये रेडियस है, और अगर रेडियस कुछ भी मान लिया रेडियस एक्स दिया गया है और आपसे डायगोनल पूछा है तो डायगोनल इसका दो गुना कर देंगे यानी टू एक्स कर देंगे। तो यह भी बात बताया था, ठीक है ना। कुछ मैंने परिमेय भी आपको बताई थी, चार या पाँच परिमेय, तो वो सब आपको दिमाग में रख के वो सब चलना है। बस आगे अब थोड़ा सा हम लोग बढ़ेंगे, ठीक है ना। अब हम लोग थोड़ा आगे बढ़ेंगे, देखो कैसे कैसे चीज़ें होती हैं। सबसे पहले तो मैं कल आपको बता रहा था कि अगर यह मेरा एक सर्किल है, यह मेरा एक क्या है, सर्किल है, ठीक है ना, बीचों बीच में इसके क्या है, सेंटर है। तो कल मैं आपको बता रहा था कि त्रिज्या खंड, त्रिज्या खंड ये तो बता रहा था। मान लिया हमारी क्या है, एक त्रिज्या ये है और एक त्रिज्या ये है, एक त्रिज्या ये है और एक त्रिज्या ये है। और मैं आपसे कह दूं कि आपको इसकी लंबाई ज्ञात करना है, ऐसे कह दिया मैंने, इसकी लंबाई ज्ञात करना, तो कैसे ज्ञात करेंगे ये अभी बताऊंगा, ठीक है ना। और कल जो हमारा कंसेप्ट चल रहा था, जहां पर मेरी वीडियो एंड हुई थी, वो यहां पर एंड हुई थी सर कि अगर कोई हमारी एक जीवा है, अगर हमारी कोई एक जीवा है जिसका नाम हम कर देते हैं ए बी, ये ए बी हमारी जीवा क्या है, तो जीवा किसे कहते हैं बताओ कमेंट्स में जल्दी से बताओ, जीवा किसे कहते हैं। तो सर जीवा उसे कहते हैं कि वृत्त के स्थान वृत्त पर स्थित दो बिंदुओं को जो दूरी मिलाती है, जो केंद्र से होकर नहीं जाती है, उसे हम लोग जीवा कहते हैं। ठीक है ना भाई। तो देखो ये जीवा हो गई। अब जीवा से ये एक त्रिज्या, ये त्रिज्या तो हुई कि नहीं हुई भाई? ये अगर मैं इसको नाम ओ दिया तो ए ओ आपकी त्रिज्या हुई कि नहीं हुई? मान लिया इसकी लंबाई मैंने दे दिया गया तीन सेंटीमीटर दे दिया, इसकी लंबाई तीन सेंटीमीटर, और इस टोटल ए बी की लंबाई, ए बी की लंबाई आपको दे दिया गया है, मैंने दे दिया दस सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर दे दिया गया। <clears throat> उसके बाद यहाँ डॉट डॉट करके एक लाइन बन गई है, डॉट डॉट करके एक लाइन बन गई है, आपको दिख रहा होगा डॉट डॉट करके एक लाइन बनी। मैंने कहा इस ओ, इस बिंदु को मैंने नाम मान लिया बी दे दिया, तो मैंने कहा ओ बी का मान बताइए, ओ बी का मान बताइए। अब प्रश्न कैसे बनेंगे दोस्तों वो समझो। प्रश्न ऐसा बनेगा कि दिए गए चित्र में, निम्न चित्र में यदि ओ ए, यदि ओ ए कह लो या ओ ए कह लो, ओ ए बराबर तीन सेंटीमीटर है, ठीक भाई ना, और ए बी बराबर दस सेंटीमीटर है, ए बी बराबर दस सेंटीमीटर है, तो क्वेश्चन में पूछेगा कि ये बी है, ये क्या है आपका बी, ये सॉरी सी है, ठीक है ना, बी भी दो बार हो गया, ये सी में इसका नाम कर देता हूँ। ये ए सी ओ सी, तो आपसे ओ सी की लंबाई पूछेगा, आपसे ओ सी की लंबाई पूछेगा। ये बिंदु बी था, इसको सी कर लेना क्योंकि बी बी फिर दो बार हो जाता, ठीक है ना, तो प्रॉब्लम क्रिएट हो जाए, फिर इसको बी वन या बी टू मान लेते हैं हम। तो देखो हम यहाँ पर क्या करते हैं, हमने कल आपको एक परिमेय बताई थी, क्या बताई थी परिमेय, कि किसी जीवा को, किसी जीवा पर अगर केंद्र से लंब डाला जाता है, वो जीवा को दो बराबर भागों में डिवाइड करेगी, यानी ये इतना पार्ट और ये इतना पार्ट आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगी। ये परिमेय नंबर चार थी, थी कि नहीं थी? कल का लिखा है ना आप लोगों ने, कहीं नोट्स बनाया है भाई, या फिर आपने नहीं बनाया तो याद है ना, क्या बताया कि अगर किसी जीवा पर उस वृत्त के केंद्र से लंब डालते हैं तो वह वृत्त का जो लंब होता है जीवा को दो बराबर भागों में डिवाइड करता है। इतनी बात मैंने बताई थी, ठीक ना। अब देखो आगे की कहानी, फिर मैं क्या बता रहा था कि अब आप इसमें कैसे बनाओगे। तो आप देखो ये आपको इतना, मैं इसको थोड़ा सा ना डार्क किए दे रहा हूँ ताकि आपको बिल्कुल क्लियरली समझ में आए। ये ये आपको इतना एरिया त्रिभुज जो दिख रहा है, ये त्रिभुज कैसा है, तो ये त्रिभुज सर हमारा है समकोण त्रिभुज। तो हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे, त्रिभुज ए ओ ए ओ सी या ए सी ओ, हम लोग कहेंगे त्रिभुज ए सी ओ में, त्रिभुज ए सी ओ में कोण सी क्या है, 90 डिग्री है।
कोण सी हमारा 90 डिग्री है, है भाई कि नहीं? जहाँ पर आकृति कैसी बनती, एल आकार की आकृति बनती, वहाँ पर 90 डिग्री का कोण होता है। या आपको पता होगा जब हम लंब डालते हैं कहीं पर तो वो हमेशा वहाँ पर 90 डिग्री का कोण बनाता है, नॉर्मल सी बात है, पता होगा आपको। तो कोण सी बराबर 90 डिग्री हो गया है। अब देखो क्वेश्चन में दिया गया ए ओ बराबर 3 सेंटीमीटर। अब एक कॉमन सेंस की बात बताओ जरा, अगर ये ये हम ए बी, अगर ये मेरी पूरी 10 सेंटीमीटर है और इसको बराबर भाग में बांटेंगे तो भाई 5 इधर वाला बचेगा, 5 इधर वाला बचेगा, बोलो भाई बचेगा कि नहीं बचेगा? 5 ये 5 ये, यानी ए सी की लंबाई कितनी हो जाएगी, 5 हो जाएगी सर। ए सी की लंबाई 5 हो जाएगी भाई, होगी ना। तो मैं यहाँ पर लिख लूँगा A C is equal to कितना है, 5 सेंटीमीटर है कि नहीं है 5 सेंटीमीटर। भाई देखो आप देखो डायग्राम में दिख रहा ना, ए सी बराबर 5 सेंटीमीटर, और आपको ए ओ दिया गया है, ए ओ कितना दिया गया, ए ओ दिया गया आपको 3 सेंटीमीटर, 3 सेंटीमीटर। अब ये सिंपल सी बात है कि अब आपको ये भुजा बतानी है। तो एक चीज़ मैंने आपको फार्मूला वाले क्लास में बताई थी, पाइथागोरस प्रमेय। पाइथागोरस प्रमेय क्या होता है, कर्ण स्क्वायर इज इक्वल टू लंब का स्क्वायर प्लस किसके होता है भाई, आधार का स्क्वायर। अब अगर आपको दोस्तों ये नहीं पता कर्ण क्या होता, लंब क्या होता, आधार क्या होता, तब तो भाई कल्याण नहीं होने वाला है, ठीक है ना। क्लास 6 7 8 से हम लोग पढ़ते आए हैं पाइथागोरस प्रमेय कि जो कर्ण, कर्ण क्या होती है, कर्ण भुजा वो भुजा होती है जो राइट एंगल के सी यानी समकोण त्रिभुज में जो हमारा समकोण होता है उसके जस्ट सामने बनती है। या फिर यूँ समझ लीजिए कि जो समकोण त्रिभुज होगा उसकी सबसे लंबी भुजा क्या हो जाएगी, कर्ण हो जाएगी। लंब, ये लंब हो जाएगा, ये बेस आधार हो जाएगा। बस अब मान रख दीजिए, कर्ण का मान है 3, तो ये हो जाएगा 3 का स्क्वायर 9, सीधे स्क्वायर कर रहे हैं दोस्तों, 9 बराबर लंब कितना है यही ज्ञात करना है, तो ये हमारा हो जाएगा लंब का स्क्वायर, ये लंब का स्क्वायर प्लस आधार कितना है 5, देखो आधार यही तो हुआ एसी, और एसी की कितनी लंबाई है 5, तो ये 5 का स्क्वायर हो गया 25, ये 25 हो गया ना। ये प्लस से इधर माइनस में आएगा, ये प्लस से इधर माइनस में आएगा, तो यहाँ हो जाएगा आपका 9 माइनस के 25 बराबर का लंब स्क्वायर, ये आ जाएगा लंब स्क्वायर। तो आप निकालोगे यहाँ आ जाएगा 16 और ये स्क्वायर रूट में आ जाएगा, ये आ जाएगा 4। तो अब आप एक बात समझो जरा, आप कहोगे सर यहाँ पर तो माइनस का 16 बचेगा, आप कहोगे सर यहाँ तो माइनस का 16 बचेगा, आपने 4 क्यों लिख दिया? तो दोस्तों इसका रीज़न मैंने क्यों ऐसे लिख दिया है, क्यों लिख दिया है, तो वो चीज़ भी आप समझ लीजिए। अगर हम इसी फार्मूले को ट्रांसफ़र करेंगे, इसी फार्मूले को ट्रांसफ़र करेंगे तो ये कर्ण इधर चला जाएगा, किसमें हो जाएगा, या सीधे कह लें आधार लंब स्क्वायर बराबर क्या होता है, कर्ण स्क्वायर माइनस आधार स्क्वायर। ये चीज़ आपको पता होगा कि अगर मैं कह लें कि प्लस माइनस का 25 है, प्लस माइनस का 25 है क्यूब स्क्वायर रूट के अंदर, दोनों चिन्ह हैं, प्लस माइनस का 25, तो इसका मतलब ये 5 ही होगा, ये कभी माइनस नहीं हो सकता है, क्योंकि अगर माइनस पाँच और माइनस पाँच, ये लिखा है माइनस पाँच गुणे माइनस पाँच, तो इसका गुणा कराओगे तो प्लस के 25 आएगा, क्योंकि वर्ग का मतलब क्या होता है उसी संख्या से उसी संख्या से मल्टीप्लाई, इसीलिए मैंने माइनस नहीं लिखा, सीधे 16 लिख दिया, 16 मतलब 4। बात क्लियर? तो ऐसे हम लोग लगाएंगे इस तरीके के क्वेश्चनों को, ठीक है ना। तो अब दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको कल वाला जो स्टेप रह गया था वो स्टेप क्लियर हो गया होगा। अब सीधे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन के ऊपर और अच्छे अच्छे क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे। अगर आपने नहीं नोट किया है तो आप इसको नोट कर लीजिए फटाक से, ठीक है ना भाई। चलो अब हम लोग क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे। अब सर अब क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे, अच्छे से नोट करना और समझते रहना, ठीक है ना। <clears throat> देखो भाई क्वेश्चन कैसे कैसे कहेगा, उसकी भावनाएं क्या क्या कहेंगी और क्वेश्चन को हम लोग लगाएंगे। क्वेश्चन नंबर देखो दोस्तों मेरा फर्स्ट क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कह रहा है कि फर्स्ट नंबर क्वेश्चन, एक वृत्त, एक वृत्त की परिधि, एक वृत्त की परिधि दो सौ, एक वृत्त की परिधि 243 वर्ग सेंटीमीटर है, 243 वर्ग सेंटीमीटर है, सेंटीमीटर है, तो वृत्त का, वृत्त का, वृत्त का व्यास बताओ, वृत्त का व्यास बताओ। क्वेश्चन नंबर दोस्तों ये है फर्स्ट, ये है फर्स्ट। कल मैंने दो टाइप के क्वेश्चन डिस्कस किए थे ना, टाइप वन, टाइप टू। तो आज आप लोग अपनी कॉपी में हेडिंग लगा लेना type number three. Type number three दोस्तों आज सीखेंगे कि जब हमको, जब परिधि दे दे और हमसे क्या अपोजिट केस चल रहा है कि नहीं चल रहा, रिलेट करिए भाई, मैथ रिलेट करिए। यहाँ पर अपोजिट केस चल रहा है कि नहीं चल रहा, यहाँ पर टू फोर थ्री क्या दिया गया, परिधि, परिमाप दी गई है वृत्त की, और हमसे डायगोनल पूछा है, हमसे व्यास पूछा है। तो देखो दोस्तों इसको हम कैसे निकालेंगे, ठीक है ना। हमारे साथ समझना, अच्छे से समझना दोस्तों, कोई हमको जल्दबाजी नहीं करनी है, हमको मैथ सीखना है तो सीखना है, हम कुछ जल्दबाजी नहीं करेंगे, हम धीरे धीरे मैथ को सीखेंगे और अपनी क्या है कैलकुलेशन को भी अच्छी करेंगे, ठीक भाई ना। तो देखो वृत्त की परिधि दोस्तों क्या होती है जरा बताओ। वृत्त की परिधि कल मैंने आपको बताया था, वृत्त की परिधि क्या होती है, तो वृत्त की परिधि होती है सर टू पाई आर, यही तो होती कि नहीं होती, टू पाई आर, वृत्त की परिधि यही होती, बस ठीक है सर। ये वर्ग हट का, ये वर्ग हटा देना भाई, सही ना, वर्ग सेंटीमीटर हटा देना, दो सौ तैंतालीस सेंटीमीटर है। तो वृत्त की परिधि कितनी है, टू फोर थ्री, तो ये मेरा हो जाएगा टू फोर थ्री बराबर two pi r, pi r का मान रखोगे दो गुणे बाईस बटे सात, पाई आर का मान बाईस बटे सात होता है, मल्टीप्लाई का आर, मल्टीप्लाई का आर, ठीक है ना। अब देखो यहाँ से सर क्या करेंगे, अब हमको पता है बाईस दुन्ना चौवालीस बटे सात हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, ये आ जाएगा चौवालीस बटे में सात और गुणे में आर हो जाएगा। इधर आपका है टू फोर थ्री, ठीक भाई ना। अब देखो ये जब कोई परिमेय संख्या, चाहे एक एक ट्रांसफ़र कर लो या पूरी परिमेय संख्या ट्रांसफ़र कर लो, जब कोई परिमेय संख्या बराबर के उस तरफ गुणे में होती है और उसको बराबर के इस तरफ या उस तरफ ट्रांसफ़र करते हैं तो उनका क्रम बदल जाता है, अंश हर बन जाता है, हर अंश बन जाता है। चौवालीस ऊपर था तो यहाँ नीचे आ जाएगा चौवालीस, तो ये हो जाएगा, पहले मैं लिख लेता हूँ two four three divided by forty four, और ये चौवालीस नीचे बटे में था तो ऊपर गुणे में आ जाएगा, ठीक है ना। बराबर क्या बच गया आपका, आर बच गया। अब आप इसको काटिए, आप इसको काटिए आसानी से, कैसे कटेगा अब आप जानिए, कैलकुलेशन तो आपको बिल्कुल करना ही पड़ेगा। देखो कैसे कर सकते हैं, पहले आप चाहे इसका मल्टीप्लाई करा लीजिए, इसको काट लीजिए। देखो भाई इसको हम लोग काटते हैं कि सात से, तो ये हो जाएगा आपका सात छंग बयालीस, सात छंग बयालीस, दो बच गया, दशमलव लगाएंगे, दो में जीरो बढ़ाएंगे, सात दूनी चौदह। अब आगे नहीं काटेंगे। अब देखो क्या करेंगे, दशमलव हटा के हम लोग ऊपर जीरो बढ़ा लेंगे एक, ठीक है ना। तो चौबीस तीस को हम लोग बासठ से भाग देंगे, चौबीस तीस को बासठ से भाग देंगे तो नेक्स्ट स्टेप हमारा इधर क्या हो जाएगा, चौबीस तीस डिवाइडेड बाई सिक्सटी टू, यही हो जाएगा ना। तो देखो दो से काटेंगे, दो तिया छः, दो एक कम दो, दो एक कम दो, दो दूनी चार, दो एक कम दो, दो पंचे दस, बारह पंद्रह इकतीस से भाग करेंगे तो तीन एक कम तीन, तीन चौक तीन दूनी छः, तीन त्रिक नौ, तीन चौक बारह, तीन बार जाएगा नहीं। इकतीस तिया कितना होता है तिरानबे, इकतीस तिया तिरानबे, तिरानबे सात सौ इक्कीस, उधर अट्ठाईस बच गया। अब कितनी बार जाएगा, दो सौ हो गया पैंतीस, दो सौ पचासी हो गया, दो सौ पचासी हो गया। आपको इकतीस की टेबल पढ़ना है, कितनी बार जाएगा, तीन सत्ते इक्कीस और तीन सत्ते इक्कीस, तीन आठ चौबीस, आठ बार तकरीबन जाएगा। तो इकतीस का अगर हम आठ से मल्टीप्लाई करा देंगे तो आठ एक कम आठ, आठ त्रिक कितना हो जाएगा चौबीस, दो सौ अड़तालीस। हमको दो सौ पचासी लाना है तो नौ बार भी चला जाएगा, इकतीस अगर ऐड कर देंगे, आठ एक नौ, चार तीन सात, दो सौ उन्यासी, तो कितने बार जाएगा, इकतीस नवैया दो सौ उन्यासी होता है, तो ये नौ बार। फिर पॉइंट में करके कुछ आएगा, उनतालीस पॉइंट कुछ आएगा। तो यहाँ से हमारी निकल के आएगी रेडियस, यहाँ से निकल के आएगी रेडियस। अब इसको हमको डायगोनल बताना है तो रेडियस का दो गुना कर देंगे, क्योंकि हमको पता है कि डायगोनल इज इक्वल टू क्या होता है, टू आर होता है, टू आर होता है, ठीक है ना भाई। देखो ये कैलकुलेटिव क्वेश्चन था, क्योंकि डाटा भाई ज़रूरी नहीं है कि हर स्थान पर डाटा आपको ऐसा दे कि एक बार में डिवाइड हो जाए, ठीक है ना, क्योंकि मेंसुरेशन के चैप्टर ऐसे ही होते हैं, ठीक। ये एडवांस मैथ जो है आपकी ऐसी ही होती है, आपको डाटा ऐसे ऐसे आ जाएंगे कि आप काटोगे तो कटेगा नहीं, ठीक है ना, लेकिन भाई करना तो पड़ेगा क्योंकि मैथ है, ठीक। तो ये मैंने काटा इसको, अब तीस के उनतालीस के बाद कुछ पॉइंट में आएगा, जो भी आएगा एक दो अंक तक ज्ञात करना, उसका टू से मल्टीप्लाई करा देना, जो आएगा डायगोनल आ जाएगा। क्लियर सी बात है दोस्तों। चलो नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पे पहुंचेंगे। आप लोग इसको, इसको जल्दी से आप लोग नोट कर लीजिए, फिर नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पे पहुंचते हैं, ठीक है भाई ना। चलो नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर कौन सा हो जाएगा आज का, टू। आज का हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टू, ठीक है ना भाई। देखिए दोस्तों, हो सकता है आपको पहले क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम हुई हो, क्योंकि डाटा ही कुछ ऐसा था कि काटने पीटने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गई है, लेकिन क्या कर सकते हैं भाई, जो चीज़ें जैसी हैं वैसे ही तो बताई जाएंगी, ठीक है ना। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन जो है, अगला question, question number two. Question number two कहा गया है कि वृत्त की त्रिज्या, वृत्त की त्रिज्या आपको इस बार दी गई है, वृत्त की त्रिज्या इस बार आपको दी गई है इक्कीस सेंटीमीटर, वृत्त की त्रिज्या दी गई इक्कीस सेंटीमीटर। तो, तो वृत्त के, वृत्त के क्षेत्रफल, क्षेत्रफल और परिधि में अंतर बताओ, और परिधि में अंतर बताओ। चलो लगाओ, परिधि में अंतर बताओ, अंतर बताओ, ठीक है ना। जल्दी से आप इसका आंसर बताओ, जल्दी से आप इसका आंसर बताओ। क्वेश्चन है वृत्त की त्रिज्या इक्कीस सेंटीमीटर है तो वृत्त के क्षेत्रफल और परिधि में आपको अंतर बताना है। तो जल्दी से बताइए इसमें कितना आंसर आएगा, जल्दी से बताइए इसमें कितना आंसर आएगा, ठीक भाई ना।
कुछ नहीं दोस्तों, रिलेट करिए बस। त्रिज्या आर की वैल्यू दी गई, पहले हम क्षेत्रफल निकाल लेते हैं, फिर हम सर परिधि निकाल लेते हैं, दोनों का डिफरेंस दिखा देंगे, जो आएगा वही आंसर, क्योंकि क्वेश्चन में डिफरेंस ही तो पूछा है, अंतर ही तो पूछा है, तो बस सर काम हो गया। यानी अगर मैं पहले परिधि निकालूंगा, परिधि, तो परिधि इज इक्वल टू क्या होता है, वृत्त की परिधि टू पाई आर होती है ना, तो अगर मैं इसको लिखूंगा तो दो गुणे पाई आर का मान होता है बाईस, बट्टे में होता है सात, मल्टीप्लाई त्रिज्या कितनी, रेडियस इक्कीस सेंटीमीटर, सात से काटेंगे तीन बार में, सात त्रिक इक्कीस, बाईस दुना चौवालीस, चौवालीस का तीन से गुणा कराएंगे तो चार तिया बारह के दो एक, चार तिया बारह एक तेरह, एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर क्या आ गई आपकी, एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर आ गई आपकी परिधि। ये परिधि आ गई वन थ्री टू सेंटीमीटर। अब हमको एरिया भी बताना है, तो ये क्षेत्रफल क्या होता है वृत्त का, वृत्त का क्षेत्रफल होता है सर आपका pi r square. Pi r की वैल्यू होती है आपकी बाईस बटे में सात गुणे आर यानी इक्कीस, तो इक्कीस का हम इक्कीस मल्टीप्लाई इक्कीस लिख सकते हैं। सात से काटेंगे तीन बार में, बाईस दुन्ना हो गया आपको, बाईस तिया कितना हो गया भाई छाछठ, बाईस तिया हो गया छाछठ, छाछठ गुणे हो गया आपका इक्कीस, तो इक्कीस छक्का कितना होता है छः दुन्नी बारह, छः कम छः, एक सौ छब्बीस के छः हासिल आ गया बारह, एक सौ छब्बीस में बारह जोड़ोगे तो एक सौ छब्बीस और दो हो गया एक सौ अट्ठाईस, दस एक सौ अड़तीस, ये हो गया अड़तीस छियासी वर्ग सेंटीमीटर, वर्ग सेंटीमीटर आ गया आपका। अब आपको डिफरेंस बताना था, तेरह सौ छियासी में से अगर हम एक सौ बत्तीस घटा देंगे तो कितना आएगा, वही आंसर। तेरह सौ छियासी में से अगर हम लोग एक सौ बत्तीस घटा देंगे तो छः में से चार गया, दो गया चार बचा, आठ में से तीन गया पाँच बचा, तीन में से एक गया दो, बारह सौ चौवन वर्ग सेंटीमीटर आपका आंसर, बारह सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर, यही आपका क्या आ जाएगा, डिफरेंस आ जाएगा, तो नोट कर सकते हो। बारह सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर क्या आ जाएगा, डिफरेंस आ जाएगा, नोट कर सकते हो। ठीक भाई ना, कितना आ जाएगा, बारह सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर, यही आपका आ जाएगा सही जवाब, यही आपका आ जाएगा सही जवाब। ठीक है ना भाई, बोलो ठीक है, चलो नोट कर लिया। नेक्स्ट अगला question, question number three, question number three हम लोग देखेंगे क्या कह रहा, उसको भी समझते हैं, उसको भी समझेंगे, बात को बिल्कुल क्लियरली समझना, ठीक है ना। और इस देखो एक कुछ साथियों का डाउट यहाँ पर पता क्या होगा, कुछ साथियों का डाउट होगा कि सर पाई आर मेरी एक क्या है, परिमेय संख्या है कि नहीं है, तो वो समझ लीजिए पहले। पाई आर पूछ रहे हैं एक परिमेय संख्या है कि नहीं है, या बाईस बटे सात एक परिमेय संख्या नहीं है। देखो जो पाई आर की वैल्यू होती है, जो मान होता है बाईस बटे सात, ये मेरा एक परिमेय संख्या है, लेकिन अगर पाई आर की बात कर लें तो पाई आर मेरा परिमेय संख्या नहीं है।
पाई आर मेरी परिमेय नहीं है, जबकि इसका मान जो होता है बाईस बटे सात वो परिमेय होता है। बात क्लियर। अगर ऑप्शन में पाई आर, ये क्वेश्चन पिछली बार आया था डीएलएड में, याद होगा ना, ये पाई आर वाला क्वेश्चन पिछली बार डीएलएड में आया था, सभी को याद होगा। तो वहाँ पर क्या नहीं, यही तो नहीं था, और जो नहीं था वही हमको चुनना था, तो यही नहीं था। ठीक, तो आज से याद रखना पाई आर जो होता है वो आपका एक रेजनल नंबर नहीं होता है, जबकि उसकी वैल्यू जो बाईस बटे सात होती है वो होती है, वो होती है। अब देखो तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, जरा प्रेम से समझना। क्वेश्चन नंबर थ्री कुछ यूं है, कह रहा है कि सर एक वृत्त, एक वृत्त जिसके केंद्र से, जिसके केंद्र से, केंद्र से, क्वेश्चन कहा कि एक वृत्त जिसके केंद्र से आठ सेंटीमीटर दूरी पर, आठ सेंटीमीटर दूरी पर, दूरी पर कोई एक, कोई एक बारह सेंटीमीटर लंबी, बारह सेंटीमीटर लंबी जीवा खींची है, जीवा, जीवा खींची है। तो क्वेश्चन कहा गया वृत्त की त्रिज्या बताओ, वृत्त की त्रिज्या बताओ, रेडियस बताना है। लगाओ क्वेश्चन भाई, याद रखना कौन सा क्वेश्चन करा रहे हैं, type three, type three question आपको सॉल्व करा रहे हैं। तो बताइए जल्दी से इसका आंसर क्या आएगा, जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या आ जाएगा। लगाइए भाई, ठीक है ना, लगाइए दोस्तों। तो क्वेश्चन फिर से मैं रिपीट किए दे रहा हूँ एक बार। क्वेश्चन है, एक वृत्त जिसके केंद्र से 8 सेंटीमीटर दूरी पर कोई एक 12 सेंटीमीटर लंबी जीवा खींची है या जीवा है, वृत्त की त्रिज्या बताओ, वृत्त की त्रिज्या बताओ। कूल माइंड होंगे। अब हम इस क्वेश्चन को डायगोनल में कन्वर्ट करेंगे। सबसे पहले तो एक सर्किल है, लो सर मैंने यहाँ पर एक सर्किल बना लिया, एक सर्किल मैंने यहाँ पर बना लिया, ये हो जाएगी सेंटर, ये सेंटर हो जाएगा। अब कहा गया है सेंटर से 8 सेंटीमीटर की दूरी पर कोई एक जीवा है, यानी सेंटर से 8 सेंटीमीटर की दूरी पर, तो ये हमारा 8 सेंटीमीटर होगा कि नहीं होगा। कितने सेंटीमीटर लंबी जीवा है, तो 12 सेंटीमीटर लंबी जीवा है, ये 12 सेंटीमीटर लंबी जीवा है। तो क्वेश्चन में आपसे पूछा त्रिज्या, भाई त्रिज्या हमारी यही तो होगी, यही तो होगी, चाहे इस तरफ से निकाल लीजिए चाहे आप इस तरफ से निकाल लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं, यही तो त्रिज्या होगी। त्रिज्या होता क्या, त्रिज्या होता है सेंटर से परिधि तक की दूरी को त्रिज्या कहते हैं सर, बस क्लियर सी बात थी। तो देखो अगर मैं इसका नामांकन करता हूँ तो ये मैंने मान लिया ए है, ये मैंने मान लिया बी है, ये मैंने मान लिया सी है, ठीक, और ये ओ है। तो क्वेश्चन में क्या क्या गिवन है वो चीज़ लिख दो। बिल्कुल सेम इसी प्रकार का क्वेश्चन अभी मैंने आपको बताया कि नहीं बताया। यहाँ पर ए ओ हमको पूछे है, हमसे पूछे है ए ओ बराबर, मैंने क्वेश्चन मार्क कह दिया, और ए बी, अब जब ये 12 सेंटीमीटर पूरी ए सी लंबाई 12 सेंटीमीटर है तो ए बी कितना हो जाएगा, 6 सेंटीमीटर, यानी A B is equal to कितना आ जाएगा, 6 सेंटीमीटर। और मेरे को दिया गया है ओ बी, ओ बी कितना, 8 सेंटीमीटर, तो ओ बी हमने दे दिया 8 सेंटीमीटर, ओ बी दे दिया सर 8 सेंटीमीटर। अब हम इस क्वेश्चन को लगाएंगे, किस से लगाएंगे, पाइथागोरस प्रमेय से। पाइथागोरस प्रमेय कहती है सर कर्ण का स्क्वायर जब आप करोगे तो लंब के स्क्वायर, लंब के स्क्वायर प्लस आधार के स्क्वायर के बराबर होगा, यही तो कहती हैं। तो बस सर आ गया कर्ण, ये वाली भुजा हमको ज्ञात करनी है, यही तो 90 अंश ये हुआ कि नहीं हुआ, इसके ठीक सामने ये भुजा हमको यही ज्ञात करनी। तो कर्ण स्क्वायर हमारा ऐसे ही चलने वाला है। लंब कितना है, लंब है 8, अगर 8 का वर्ग कराएंगे तो 64 आएगा, प्लस 12, ये है 12, 12 का आधा 6, 6 का वर्ग कराएंगे तो 36 आएगा, तो ये आ गया मेरा 36। अब हम लोग इसको ऐड करेंगे तो 6 3 9 6 4 10 100 आ गया। और यहाँ पर क्या था, कर्ण का स्क्वायर था, यहाँ पर कर्ण स्क्वायर था 100, तो कर्ण बराबर कितना आ जाएगा, कर्ण बराबर आ जाएगा स्क्वायर रूट के अंदर 100, और 100 का मतलब 10 सेंटीमीटर आपका आंसर आ जाएगा, 10 सेंटीमीटर आपका आंसर आ जाएगा। रेडियस कितनी आ जाएगी सर, 10 सेंटीमीटर रेडियस आ जाएगी। क्लियर। तो जितने भी साथियों का आंसर 10 सेंटीमीटर आ रहा था वो बिल्कुल राइट खेल गए हैं। 10 सेंटीमीटर आपका बिल्कुल सही जवाब है, नोट कर सकते हो, ठीक है ना, नोट कर लीजिए। फिर मैं आपसे बताता हूँ, यहाँ पर क्वेश्चन में लैंग्वेज में कुछ और भी चेंजेस कर सकता है, कुछ और भी बदलाव कर सकता है। कौन कौन से सर बदलाव कर सकता है, ठीक है ना। देखो पहले तो समझिए चीज़ों को। जब आपसे त्रिज्या पूछे हैं, अभी आपसे इसी में डायगोनल पूछ लेता तो क्या करते, त्रिज्या निकालते, या आपको यहाँ पर त्रिज्या ना पूछता, ये त्रिज्या मैं एक सेकंड के लिए साफ किए दे रहा हूँ क्वेश्चन में। सीधे अगर आपसे व्यास पूछता तब भी तो आप पहले रेडियस ही निकालते, तब भी तो पहले रेडियस ही निकालते। तो क्वेश्चन में चाहे बात समझिए जरा, क्वेश्चन में, क्वेश्चन में चाहे हमसे रेडियस पूछे चाहे हमसे डायगोनल पूछे, इन दोनों के बीच में ऐसा प्यार है, ऐसी मोहब्बत है इन दोनों के बीच में कि जब तक ये रेडियस नहीं होगी ना, जब तक ये रेडियस नहीं होगी तब तक हम लोग डायगोनल नहीं पता कर सकते हैं। जब तक रेडियस नहीं पता होगी तब तक डायगोनल नहीं पता करेंगे। ऐसा बहुत लॉजिक लगता है क्वेश्चनों में, अभी बताएंगे आगे तो बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे, ठीक है ना। तो जब तक रेडियस नहीं होगा तब तक यहाँ पर डायगोनल नहीं पता कर सकते। क्लियर। ऐसा इन दोनों में लगाव है जो कि आजकल के आदमियों में बिल्कुल भी नहीं है, जो कि आजकल के आदमियों में बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। वो हमेशा एक दूसरे को क्या करते हैं, नीचा दिखाने की कोशिश किया करते हैं, ठीक ना। चलो कोई नहीं भाई, हम लोग क्वेश्चन लगाएंगे, हमें दुनियादारी से कोई मतलब नहीं है। <clears throat> बस भाई समझते रहना चीज़ों को, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन देखिए कैसे कैसे बन सकता है वो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। क्वेश्चन अब देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है वो चीज़ समझिए। Question number four, question number four type three के अंतर्गत क्वेश्चन नंबर फोर, यदि यदि एक वृत्त, एक वृत्त, एक वृत्त का क्षेत्रफल, एक वृत्त का क्षेत्रफल आपसे दिया गया है, कितना क्षेत्रफल दिया गया है, तो क्षेत्रफल दिया गया है अट्ठासी सेंटीमीटर स्क्वायर। यदि एक वृत्त का क्षेत्रफल अट्ठासी सेंटीमीटर स्क्वायर है तो, तो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा। ये यहाँ पर क्या करोगे, नई चीज निकल के आ गई है, ठीक है ना। लेकिन उससे पहले हम इस चीज को थोड़ा सा समझेंगे कैसे। देखो सर, यहाँ पर एक ये मेरा क्या है, सर्किल है, सर्किल ये सेंटर हो गया, सेंटर बीचों बीच में स्थित है। तो ये पूरा हमारा क्या है, ये पूरा एक वृत्त है, ये वृत्त है ना। हमसे क्वेश्चन में अर्धवृत्त, अर्ध मतलब आधा, जब अर्धवृत्त या अर्ध परिमाप की बात करेगा तो हमेशा उसका आधा कर देंगे। यानी अर्धवृत्त क्या होगा, अर्धवृत्त यही तो पार्ट होगा, ये पार्ट होगा, या तो ये पार्ट होगा, या तो ये पार्ट होगा, यही दो में से एक पार्ट होंगे, या फिर इधर इधर को करेंगे तो आधा इधर आधा इधर, कोई एक अर्धवृत्त हो सकता है। तो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल दिया गया है। देखो भाई, तो वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है, वृत्त का क्षेत्रफल वो होता है पाई आर स्क्वायर, यही तो होता है ना, पाई आर स्क्वायर यही तो होता है भाई। तो देखो जो वृत्त का क्षेत्रफल है वो पाई आर स्क्वायर होता है। अर्धवृत्त का क्षेत्रफल करने के लिए क्या करेंगे, पाई आर स्क्वायर बटे टू कर देंगे। यानी अगर इसका मतलब आधे तो होता है भाई, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो। अर्धवृत्त का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, जो वृत्त का क्षेत्रफल होगा ना उसका आधा हो जाएगा। बस आधा का मतलब बटे दो है तो करते हैं, दुहन से तो भाग करते हैं बस। अब देखो यहाँ पर पाई आर की वैल्यू कितनी दी गई है, अट्ठासी, ये हो गया अट्ठासी बटे में दो, काटेंगे तो चौवालीस सेंटीमीटर स्क्वायर आपका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। चौवालीस सेंटीमीटर स्क्वायर क्या आ जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा। दोस्तों अभी मैं बहुत आपको केवल ना बाहर बाहर ले चल रहा हूँ, सर्किल के अभी बाहर बाहर ले चल रहा हूँ। अभी तो मैंने अंदर बताया ही नहीं है कि त्रिज्या खंड का कोण कैसे निकालेंगे, तो वहाँ पर थीटा बटे तीन सौ साठ गुणे इतना इतना, ये सब अभी बताऊँगा, लेकिन पहले थोड़ा थोड़ा आपको ले चलूँगा, ठीक है ना। हमको एकदम से कोई चीज़ नहीं सीखनी है, हमको बस चीज़ों को थोड़ा थोड़ा समझना है। अभी तो इसमें तीन चार परिमेय भी हैं, उनको भी बताऊंगा, तो वक्त आने पर सब कुछ बताऊंगा। पहले आप बेस तो मजबूत करिए, पहले बेस सीखिए ना। तो इसका आंसर चौथे का कितना आ जाएगा, चौरासी सेंटीमीटर।
अभी यहीं से अगर कोई अर्धवृत्त का परिमाप दे दिया गया और वृत्त के आपसे परिमाप, वृत्त का परिमाप पूछ लिया, वृत्त की त्रिज्या पूछ लिया, तो आप इसको यहाँ पर आसानी से बता सकते हो, ठीक है ना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल इसी टाइप का होगा, आप लोग जल्दी से करके बताओगे, जल्दी से करके बताओगे, ठीक है ना। चलो, समझ में आ रहा है भाई कि नहीं आ रहा है? देखिए जितना भी पढ़ाया हूँ अगर आप क्वेश्चन बनाओगे, जितना भी पढ़ाया हूँ अगर आप क्वेश्चन बनाओगे तो आप आसानी से वहाँ पर बना लोगे क्वेश्चन, ठीक है ना। अगर आप बुक के क्वेश्चन बनाओगे तो सभी क्वेश्चन बना लोगे, ठीक। क्वेश्चन नंबर देखो दोस्तों फाइव क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है वो चीज़ समझो। क्वेश्चन नंबर फाइव कहा गया कि यदि अर्धवृत्त, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल मान लिया दे दिया है 24 सेंटीमीटर स्क्वायर, 24 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो क्वेश्चन आपसे पूछा है तो वृत्त, वृत्त का परिमाप बताओ, वृत्त का परिमाप बताओ, ठीक है ना। देखिए सभी चीज़ों से आपको खेलने की कोशिश करा रहा हूँ, सब कुछ बताने का प्रयास करा रहा हूँ, तो ऐसा कुछ नहीं जो आपकी समझ में ना आए भाई, ठीक है। देखो एक बात समझिए जरा, यहाँ पर दोस्तों होता क्या, अर्ध परिमाप बराबर क्या होता है, अर्ध परिमाप का क्षेत्रफल क्या होता है, मैंने बताया जो वर्ग, वर्ग का, वृत्त का क्षेत्रफल होता है पूरा पूरा वही तो होगा ना। देखो यहाँ पर अर्ध परिमाप, अर्ध परिमाप का क्षेत्रफल क्या होगा, अर्ध परिमाप का क्षेत्रफल होता है sir pi r square divided by two, pi r square divided by two, यही तो होता है। तो हमको परिमाप, परिमाप बराबर पहले होता क्या है जरा बताओ, परिमाप कब निकाल सकते हैं, जब हमको पता होना चाहिए क्या रेडियस, तभी तो हम परिमाप निकाल सकते हैं, क्योंकि मैंने बताया बिना रेडियस के कछु नहीं हो सकता, रेडियस पता होना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ से रेडियस की वैल्यू निकालेंगे, कैसे निकालेंगे दोस्तों आइए सीखते हैं। अर्ध परिमाप का क्षेत्रफल कितना है, 24 सेंटीमीटर बराबर, इधर हमारा देखो ये हो जाएगा पाई आर, आर स्क्वायर, ये तो हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा भाई, और दो बटे में तो इधर आएगा गुणे में हो जाएगा, यानी ये हो जाएगा 24 गुणे का दो बराबर के पाई आर की वैल्यू 22 बटे में सात, और ये आर स्क्वायर हो जाएगा आपका, गुणे का आर स्क्वायर हो गया। बात समझ रहे हो ना। तो 24 दुना 48, ये आ गया आपका 48 गुणे, अब ये हमको आर की वैल्यू निकालना तो इसको ट्रांसफ़र करेंगे, ये बाईस बटे सात था तो इधर आएगा सात बटे बाईस हो जाएगा, सात बटे बाईस हो जाएगा, हो जाएगा ना। अब इसको हम लोग काटेंगे, बाईस से काटेंगे, बाईस से कम बाईस, बाईस दुन्ना हो गया चौवालीस, कितना बच गया, छः बच गया। दशमलव लगाएंगे, जीरो बढ़ाएंगे तो बाईस तिया कितना होता है छाछठ, लेकिन साठ कम है तो बाईस दुन्ना चौवालीस। अब आगे हम इसको नहीं सॉल्व करेंगे, सात को इससे गुणा कराओगे तो सात चौके कितना आ जाएगा अट्ठाईस, सात चौके कितना आ जाएगा भाई, तो सात चौके अट्ठाईस के आठ हासिल आ गया आपके पास दो, सात सॉरी सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह के चार हासिल आ गया एक, सात दूनी चौदह एक पंद्रह, ये आ गया पंद्रह दशमलव चार। और उधर बचे में बचा क्या, आर स्क्वायर बचा। तो अब आर की वैल्यू निकालेंगे तो आर की वैल्यू क्या आ जाएगी, रूट के अंदर एक पंद्रह पॉइंट फोर आएगी। रेडियस कितनी आएगी, रूट के अंदर पंद्रह पॉइंट फोर आएगी, पंद्रह दशमलव चार आएगी ना रेडियस सेंटीमीटर। हमको क्या परिमाप बताना, इसमें रेडियस की वैल्यू रख देंगे बस। तो टू मल्टीप्लाई पाई आर का मान होता है बाईस बटे में सात गुणे ये आ जाएगा रूट के अंदर पंद्रह दशमलव का चार। बस इससे कोई मतलब ही नहीं रखिए, इसको पहले सॉल्व करिए, बाईस दूना चौवालीस, या यहाँ पर सीधे आप इसका पॉइंट में मान रख सकते हो, दो गुणे तीन दशमलव एक चार गुणे का रूट पंद्रह दशमलव का चार, गुणा कराएंगे दो चौके आठ, दो एक कम दो और दो तिया छः, छः दशमलव दो आठ गुणे रूट के अंदर पंद्रह दशमलव का चार। चाहो तो आप इसको और सॉल्व कर सकते हो दशमलव दो दो के जोड़े बना के, नहीं चाहते हो तो कोई बात नहीं, यही आंसर आ जाएगा। छः दशमलव दो आठ गुणे रूट पंद्रह दशमलव चार, यही आपका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। ठीक बात ना, तो ये क्या आ जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा। तो चीज़ें आई होप कि आपको बिल्कुल समझ में आ रहा होगा। थोड़ा सा डिफिकल्ट मानते हैं, हो सकता है कैलकुलेशन में, बट कोई नहीं, समझते रहिए भाई। अगर दोबारा आपको कोई भी प्रॉब्लम होगी समझना, अगर फिर से कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप वीडियो को पुनः देखना, दिन में एक बार और देखना, रिपीट करना वीडियो को। आपको जब टाइम मिले तब देखिए, ये सभी वीडियो नेट पर अवेलेबल हैं, आपका जब मन है तब देखिए। अगर आपको प्लेलिस्ट नहीं खुल रही है तो सिंपल सर्च कर सकते हो मैथ बाय ललित सर, आपको यही सब टॉपिक मिल जाएंगे। टोटल सेकंड सेमेस्टर की सारी वीडियो, थर्ड की सारी वीडियो, फर्स्ट की जितनी बनाई है सभी वीडियो आपको मिल जाएंगी। तो जो आपका डाउट है वो डाउट आप क्लियर कर सकते हो, ठीक है ना। बोलो ठीक है भाई कि नहीं ठीक है। चलो अब नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखेंगे, ठीक, अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला टाइप अब आप डाल लीजिए अपने नोट पर, टाइप नंबर फोर। अब आप लोगों डालोगे टाइप नंबर फोर। ये टाइप नंबर फोर हमारा क्या कहता है उसको भी हल्का सा सीखेंगे, ठीक है ना। उसके बाद कल की जो वीडियो आएगी वो बेहद इंपॉर्टेंट होगी, क्योंकि कल की वीडियो में हम लोग कुछ क्या सीखेंगे, अपने डायग्राम वाले क्वेश्चनों को, चित्र वाले क्वेश्चनों को, ठीक भाई। देखो टाइप नंबर अब फोर बताने जा रहा हूं दोस्तों, टाइप नंबर फोर बताने जा रहा हूं। क्वेश्चन नंबर हमारा सिक्स हो जाएगा आज का क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन कह रहा यदि वृत्त की वृत्त की त्रिज्या सॉरी वृत्त की परिधि और क्षेत्रफल, परिधि और क्षेत्रफल में, परिधि और क्षेत्रफल में 21 सेंटीमीटर का अंतर है, 21 सेंटीमीटर का अंतर है, तो, तो वृत्त की, वृत्त की त्रिज्या बताओ, वृत्त की त्रिज्या बताओ, त्रिज्या आपको बताना है, ये क्वेश्चन लगाना है भाई, लगाओ। यदि वृत्त की परिधि और क्षेत्रफल में 21 सेंटीमीटर का अंतर है तो वृत्त की रेडियस फाइंड आउट करना है, वृत्त की त्रिज्या आपको बताना है, ठीक है ना। तो जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर, प्रैक्टिस करिए दोस्तों, कोई नहीं, ठीक है ना, आएगा जरूर आंसर, हिम्मत मत हारना बस, आप, आप लोग हिम्मत मत हारना बस, ठीक। चलो देखो इस क्वेश्चन को, हमको कुछ दोस्तों करना नहीं है, यहाँ परिधि यहाँ क्षेत्रफल कुछ ना करिए। क्षेत्रफल कितना होता है, क्षेत्रफल होता है आपका पाई आर स्क्वायर माइनस परिधि क्या होती है, परिधि आपकी होती है टू पाई आर बराबर, इनका डिफरेंस ही तो दिया, इनका अंतर ही तो दिया, कितना दिया 21 सेंटीमीटर बस। कॉमन क्या मिल रहा है इधर, पाई आर कॉमन मिल रहा है दोनों में, तो मैंने पाई आर कॉमन ले लिया, ब्रैकेट में बचा क्या, यहाँ बच गया आर स्क्वायर, यहाँ माइनस का बच गया आपका टू आर, यहाँ आर स्क्वायर बच गया माइनस का टू आर, क्योंकि पाई से पाई कैंसिल, बराबर इस तरफ 21 बच गया। पाई आर मेरा गुणे में है, पाई आर गुणे में है ना, तो उधर जाएगा तो बटे में संख्या पलट जाएगी, यानी कि ये क्या आ जाएगा, ये देखो ये आपका आ जाएगा, या इसको सीधा मान यहाँ पर रख लीजिए, यहाँ पर सीधे आप चलिए एक स्टेप बढ़ा देते हैं, नहीं आपको समझ में नहीं आएगा। पाई आर का मान रखोगे बाईस बटे में सात, तो यहाँ आपका बचेगा आर स्क्वायर माइनस का आपका टू आर बचेगा बराबर, इस तरफ आपका बच गया इक्कीस। अब आगे की कहानी आप इस तरफ समझिए, इस तरफ समझिए आगे की कहानी। ये बाईस बटे सात गुणे में उधर जाएगा तो संख्या पलट जाएगी, यानी इस तरफ बच गया आपका आर स्क्वायर माइनस का टू आर बच गया कि नहीं बच गया, माइनस का टू आर बच गया। तो यहाँ पर दोस्तों अब क्या कह सकते हैं, इसको मैं ब्रैकेट में लिख के उधर हमारा क्या आ जाएगा, इक्कीस गुणे सात बटे बाईस, इक्कीस गुणे सात बटे में बाईस हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, क्योंकि संख्या पलट रही ना भाई साहब, बाईस नीचे चला जाएगा सात ऊपर, तो बाईस नीचे चला गया सात ऊपर। अब इधर कॉमन क्या मिल रहा है, इधर कॉमन आर मिल रहा है, आर मिल रहा है ना, तो हम आर कॉमन ले लेंगे तो ये मेरा बच जाएगा आर माइनस के टू, आर माइनस के टू बच जाएगा सर, और बराबर इस तरफ क्या बच जाएगा, इस तरफ हमारा बच जाए इक्कीस सत्ते कितना होता है, सात एक कम सात, सात दूनी चौदह, एक सौ सैंतालीस बटे बाईस हो जाएगा, एक सौ सैंतालीस बटे बाईस हो जाएगा, होगा ना। अब हम यहाँ पर दोस्तों कर क्या सकते हैं, हमको वृत्त की त्रिज्या बताना है, तो वृत्त की त्रिज्या हम कैसे निकाल सकते हैं, इतना चीज़ पता चल गया, चल गया कि नहीं चल गया। अब यहाँ पर हम इसको मल्टीप्लाई में कह सकते हैं, एक्स गुणे एक्स, यही तो एक्स गुणे एक्स कह सकते हैं, बोलो भाई कह सकते कि नहीं कह सकते हैं। या आप इसको अगर आप यहाँ पर कॉमन ना लेते तब समझो, अगर आप यहाँ पर कॉमन ना लेते तो क्या हो जाता, इतना करने के बाद आपका आर स्क्वायर माइनस का टू आर बचता कि नहीं बचता। अब आप यहाँ पर कॉमन लेते, कितना कॉमन लेते, आप लेते आर कॉमन, तो आप यहाँ पर आर कॉमन ले लेते तो ब्रैकेट में आर माइनस के टू बच जाता कि नहीं बच जाता, और ये माइनस में टू उधर जाता तो प्लस में टू हो जाता, ये माइनस में टू उधर जाता कहाँ हो जाता, प्लस में टू हो जाता, तो ये प्लस में टू हो जाएगा। और ये आर यहाँ पर किससे बचा, आर स्क्वायर से ही तो आर बचा है, उधर भेजेंगे तो ये प्लस में हो जाएगा, यानी यहाँ हो जाएगा आपका आर स्क्वायर, क्योंकि पहले इसका इससे गुणा कराओगे, इसका इससे गुणा कराओगे तो आर स्क्वायर माइनस का टू आर होगा। तो ये माइनस में है, या यहाँ पर आर आर ये माइनस में उधर भेजेंगे तो प्लस में और आर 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 स्क्वायर हो जाएगा, बराबर ये हो जाएगा एक सौ सैंतालीस बटे में हो जाएगा बाईस, और ये गुणे माइनस का क्या आ जाएगा आपका दो आ जाएगा। तो जब यहाँ से हम आर की वैल्यू निकालेंगे, यहाँ से आर की वैल्यू भाई इसको सॉल्व करेंगे, आर का स्क्वायर भेजेंगे तो उधर स्क्वायर रूट में आ जाएगा, तो जो आर की वैल्यू निकालेंगे वही हमारा अंतर होगा। डाटा दोस्तों कुछ ऐसा है, ये क्या बताएं, जो बुक है इसका डाटा कुछ ऐसा है कि बहुत पॉइंट में आ रहा है, ठीक है ना। तो इसके लिए जिनके पास भी क्वेश्चन है तो आप लोग क्या कमेंट बॉक्स में अपने क्वेश्चन लिख देना, ठीक है ना। सर्किल से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आपका है कमेंट बॉक्स में लिख देना, किसी भी पब्लिकेशन का है उसको कल की वीडियो में सॉल्व कराया जाएगा। क्योंकि यहाँ पर जो बुक है इस बुक में इतना ज़्यादा ये जो डाटा दिए हैं, ये डाटा ऐसा है कि आप काटते रहो काटते रहो काटते रहो, कटेगा ही नहीं, क्योंकि आपको समझाना है तो डाटा कुछ ऐसा होना चाहिए कि आपको यहाँ पर समझ में आए। तो शुरुआत में ऐसी ऐसी चीज़ें दे दिया गया है तो भाई साथी को कहाँ समझ में आएगा, भाई खुद से सोचो, आएगा ना। देखो आप कठिन परिश्रम आप खुद से नहीं कर सकते हो, पहले आप धीरे धीरे काम करोगे, धीरे धीरे काम, पहले आप आधा घंटे पढ़ोगे, फिर एक घंटे पढ़ोगे, फिर धीरे धीरे आप हैबिट बनाओगे, फिर छः छः घंटे तक, पूरा पूरा बारह बारह घंटे तक पढ़ सकते हो, ठीक है ना। तो कोई कठिन काम करने के लिए हमको पहले अपनी हैबिट बनाना पड़ेगा, हमको बेस बनाना पड़ेगा, और वही इस बुक में दिए नहीं, ठीक है ना। तो कोई नहीं दोस्तों, हम बना बना के क्वेश्चन करेंगे, या फिर आप अपने क्वेश्चन कमेंट सेशन में डाल देना, वही क्वेश्चन कल सॉल्व कराए जाएंगे, आपकी कमेंट यहाँ स्क्रीन पर लगा दी जाएगी और वही क्वेश्चन सॉल्व कराए जाएंगे। ठीक, तो आज की वीडियो में दोस्तों बस केवल इतना ही हम लोग सीखेंगे। आज जो भी कुछ सीखा, थोड़ा बहुत जो भी समझ में आया है, बाकी की वीडियो हम लोग कल आपके क्वेश्चन रहेंगे, आपके क्वेश्चन रहेंगे। और हाँ, जो लोग रेशियो के बारे में पूछ रहे हैं कि सर आपने सिक्का वाला नहीं पढ़ाया है, आपने ये आयु वाला नहीं पढ़ाया है, तो भाई अभी प्रैक्टिस सेशन कराऊंगा, अभी प्रैक्टिस सेट कराऊंगा। जितने भी क्वेश्चन होंगे, जितने भी क्वेश्चन होंगे, आप लोग क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में डालते रहना, वही क्वेश्चन सॉल्व होते रहेंगे, आप सभी क्वेश्चन अच्छे से कर पाओगे। ठीक, तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलेंगे आपसे कल आपके ही क्वेश्चनों के साथ। याद रखना क्वेश्चन कहाँ डालना है, क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में, ठीक है ना। अगर रेशियो का भी आपका कोई क्वेश्चन है, अगर आपका सिंगल कोई एक क्वेश्चन, ये नहीं चार पांच क्वेश्चन तो फिर तो पूरा दिन ही चला जाएगा। एक क्वेश्चन अगर आपका है, चाहे रेशियो का हो, घातांक का हो, मैंने जितने चैप्टर पढ़ाए हैं, सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट, कहीं का क्वेश्चन है, आप कमेंट बॉक्स में, इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में डालना। कल उसी के ऊपर सभी आपके सभी जितने भी डाउट हैं आपके, वो डाउट पहले तो क्लियर किए जाएंगे। और हो सके तो सर्किल के क्वेश्चन ज़्यादा डालना, किसी के पास जो भी पब्लिकेशन है, क्योंकि इस वीडियो में डाटा बहुत ज़्यादा है जो आपको अपसेट कर सकता है, ठीक है ना। तो चलिए ठीक है, यहीं से हम लोग वीडियो को रोकते हैं। माफ़ी चाहेंगे, आज आपको क्लास थोड़ा सा शॉर्ट मिली है, तकरीबन 35 या 36 मिनट की ही मिली है, ठीक है ना। तो एक घंटे की क्लास आज नहीं हो पाई है, तो सभी लोगों से माफ़ी चाहते हैं। मिलेंगे कल फिर से एक नए नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी साथियों को good night, bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम।